असलाम अलेकूम गाइस वीवर्स आज मैं पकाने जा रहा हूँ श्रिम्प राइस श्रिम्प राइस जो कि बहुत ही असान तरीक से बनाई जाती है इसके लिए हमें दर्कार है मिनमम फ्यूटिन पीसेज श्रिम्प लें 400 ग्राम राइस लें बासमाती राइस और पानी में डवय को रैधे और दो ओनियूंह और इसको इस तरीकिसे काट दे मतलब ये यह साइज बतलब इस तरीकी से काट लें और इसके लिए चाहिए करी मसाला मैं आपको पिक्चर में देखा दूँगा आप फिर वही मसाला ले लें तरीका जो है वह बहुत ही असान है आई यह बनाते हैं आपने पहले ओयल डालना है यह तक्रीबन 50 एमल ओयल है यह इसके बा कि यह ओनियन आप लोगों ने ज्यादा गोल्डन नहीं करने है गोल्डन के लिए रखती है इसमें हमने तोड़ा सा ओल मिलाना है यह और सॉल्ट हमने इसमें सॉल्ट डालना है उबलने के दिए यह पानी में उबाल आ जाए तो इसके बाद मैं राइस में लाते हैं अभी आप देख सकते हूँ अभी राइस में ला लें और कवर करते हैं इसमें तिन चार जो हैं हो कड़बों मिला लें तो यह और चावल को ज्यादा नहीं उबालना है 75 परसंट चावल पक जाएं तो फिर हमने इसको उतारना है अच्छा यह विदे के गोल्डर हो रहे हैं अभी तोड़े से ओड़ गोल्डर हो जाएं पिर हम इसमें श्रिम्प और सॉल्ट मिलाते हैं और करी मसाला यह दे को बिल्कुल तयार हो गए है 75 परसंट चीए कुक हैं अभी हम इसको उतारते हैं पानी निकाल के मुझे दो कि अ सब्सक्राइब को पारिए अच्छा यह देखें अ बस इतना ही गोर्डन चाहिए इसके बाद आप श्रिम्प मिला लें यह श्रिम्प बहुत जल्दी कुकु जाते हैं यह और सॉल्ट सरी चाइना सॉल्ट से यह चाइना साल्ट और सॉल्ट यह चाइना साल्ट और सॉल्ट विला की अभी मसाला इसमें जाल दो करीम मसाला मसाला पकने के लिए हमें इसमें तोड़ा सा पानी मिलाना है जैसे कि एक टेबल स्पूल यह बस यह मिला कि इसका मसाला जो है तयार हो गया श्रिम्प फुल कुक है यह देख सकते हैं आप और यह त्यार है मसाला भी इसको बन कर दें तो पहले अपने रईस मिलाने है तोड़ी यह सेम प्रोसीजर जैसे बिर्यानी बनती है और अब इसके बाद जो है जो तयार है वो मसाला और जो बागी रईस है इसके उपर डालने के लिए और अब जो पाकी जितना भी मसाला रहे गया है वो मसाला और ओयल यह इसके उपर डालने अच्छा यह डालने के बाद हम अभी इसको रखते हैं दंपी फायर को है वो बिल्कुल स्लो होना चाहिए सिर्फ और सिर्फ पांच मिनट के लिए हमने इसको रखना है अब पांच मिनट के लिए इसको दंप के रखने लो फायर पे अब ने फायर से हटाया अब अब चेक करते हैं यह को सारा जो दंप से निकला यह देखो अब बहुत जबर दस यह को नीची बिल्कुल लगा नहीं है बहुत फेंटास्टिक अब देख सकते हैं जबर दस माशाला अभी हमें अजाज़त दीजिएगा मिलते हैं दूसरी वीडियो के साथ और जो मेरे चैनल पर नहीं है मेरे चैनल सब्सक्राइब करें मिलते हैं अगली वीडियो के साथ स्लाव आलेगा झालेगा झाल